ये संकेत दिखे तो समझ जाए शनि का प्रकोप है, इन उपायों से करे बचाव। जब शनि किसी पर मेहरबान होते हैं तो उस शख्स को रंक से राजा बनते देर नहीं लगती, लेकिन जब शनि का प्रकोप किसी व्यक्ति पर होता है, जो उसे कंगाल बनते भी देर नहीं लगती। जानिए शनि के प्रकोप को पहचानने के तरीके और बचने के उपाय। शनिदेव को शास्त्रों में कर्म फलदाता बताया गया है। वे हर व्यक्ति को उसके कर्मों के अनुसार फल देते हैं। जब शनि किसी पर मेहरबान होते हैं तो उस शख्स को रंक से राजा बनते देर नहीं लगती, लेकिन जब शनि का प्रकोप किसी व्यक्ति पर होता है, जो उसे कंगाल बनते भी देर नहीं लगती। माना जाता है कि शनि शारीरिक, मानसिक और आर्थिक तीनों रूप से कष्ट देते हैं। जब शनि का प्रकोप किसी व्यक्ति पर होता है तो उसके जीवन में कई तरह के अनचाहे बदलाव होने लगते हैं। ज्योतिष शास्त्र में शनि के प्रकोप को पहचानने के कुछ तरीके बताए गए हैं। हालाँकि वो कितने सटीक हैं, ये तो नहीं कहा जा सकता। लेकिन इन संकेतों के आधार पर आप अपनी कुंडली किसी ज्योतिष विशेषज्ञ को दिखाकर उससे समस्या का हल जरूर जान सकते हैं। यहाँ जानिए शनि के प्रकोप को पहचानने के तरीके और उनसे बचने के उपाय। एक, कहा जाता है कि जब शनिदेव रुष्ट होते हैं तो माथे का रंग काला सा पड़ने लगता है, बाल तेजी से गिरने लगते हैं और गंजापन आने लगता है। अगर ऐसा कुछ आपके साथ भी हो रहा है तो सावधान हो जाइए। माना जाता है कि ऐसे व्यक्ति को अपयश का सामना करना पड़ सकता है। दो, शनि का जब प्रकोप होता है तो व्यक्ति की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। वो अनैतिक चीजों की ओर आकर्षित होता है, शेयर और सट्टे में पैसा लगाता है, गलत लोगों के बीच उठने बैठने लगता है और बड़ा आर्थिक नुकसान झेलता है। तीन, शनि के प्रकोप से नौकरी में प्रदर्शन पर असर पड़ता है, बने काम बिगड़ने लगते हैं, कारोबार में नुकसान होता है और व्यक्ति के अंदर मानसिक तनाव तेजी से बढ़ता है। चार, शनि का प्रकोप झेल रहे व्यक्ति को गुस्सा बहुत आता है। वो बात बात पर लोगों से भिड़ता है, झूठ बोलता है। इसके अलावा उसके खानपान की आदतें भी बदल जाती हैं। मांस मदिरा से दूर रहने वाला शख्स भी इनमें रुचि लेने लगता है। उसे तला, मसालेदार और तीखा भोजन ही पसंद आता है। ये उपाय आएंगे काम। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है तो किसी ज्योतिषी को अपनी कुंडली दिखाकर कंफर्म करें कि कहीं ये सब शनि के प्रकोप की वजह से तो नहीं है। अगर ऐसा है तो शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए हर शनिवार को ये उपाय करें। एक, सरसों का तेल अर्पित करें। शनिवार के दिन पीपल के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाएं। दो, हनुमान चालीसा का नियमित पाठ करें। काले कुत्ते को तेल का बना परांठा खिलाएं। तीन, जरूरतमंदों को शनिवार के दिन काले तिल, काले वस्त्र, काली दाल या सामर्थ्य के अनुसार कुछ भी दान करें।
चार, दुखी लोगों व बुजुर्गों को न सताएं और झूठ न बोलें। शनि के प्रकोप को करना है कम तो ऐसे करें चंदन का इस्तेमाल, शनि दोष से मिलेगी मुक्ति। अगर कुंडली में शनि की स्थिति नहीं है, जिसके कारण शनि के दुष्प्रभावों का सामना करना पड़ रहा है, ऐसे में चंदन संबंधी ये उपाय अपना सकते हैं। इन उपायों को करने से शनिदेव अति प्रसन्न होंगे। कर्मफलदाता शनिदेव के प्रकोप जब किसी व्यक्ति पर पड़ता है तो जीवन में कई परेशानियां आना शुरू हो जाती है। नौकरी, व्यापार, स्वास्थ्य संबंधी कई समस्याएं आती रहती हैं। कहा जाता है कि व्यक्ति के कर्मों के हिसाब से शनिदेव फल देते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनि एक ऐसा ग्रह है जो खुश हो जाए तो हर व्यक्ति की किस्मत को चमका कर रंक से राजा बना सकता है। वही रुष्ट हो जाए तो राजा को रंक बनाने में पीछे नहीं हटते हैं। कुंडली में शनि दोष, साढ़े साती और धैया होने से व्यक्ति के जीवन में कई मुश्किलें आती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शनिवार का दिन भगवान शनि का होता है। इस दिन चंदन से कुछ खास उपाय करके शनि देव शुभ फलों को प्रदान कर सकते हैं। आइए जानते हैं शनिवार के दिन चंदन संबंधी कौन से उपाय करना होगा शुभ। चंदन की जड़ का करें इस्तेमाल। कुंडली से शनि की साढ़े साती और धैया से छुटकारा पाने के लिए नहाने के पानी में चंदन की जड़ डाल लें। ऐसा अगले 40 दिनों तक करें, इससे आपको जरूर लाभ मिलेगा। लाल चंदन का तिलक। शनिवार के दिन शनिदेव की पूजा करते समय लाल चंदन से तिलक लगाएं। ऐसा करने से शनिदेव शांत हो सकते हैं, जिससे काफी हद तक दुष्प्रभाव कम हो सकते हैं। चंदन की माला से जाप। शनिदेव की कृपा पाने के लिए चंदन से बनी माला से जाप करना शुभ होगा। इसके लिए सूर्यास्त के समय पीपल के पेड़ के नीचे सरसों का तेल जलाएं। इसके बाद वहीं बैठकर 108 बार चंदन की माला से इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम शम शनैश्चराय नमः। हनुमान जी को चढ़ाएं लाल चंदन। व्यापार या फिर नौकरी में लगातार परेशानियां आ रही है तो मंगलवार या फिर शनिवार के दिन 11 पीपल के पत्ते लेकर उसमें लाल चंदन से श्री राम लिखें और फिर इसका माला बनाकर हनुमान जी को अर्पित कर दें। पहने चंदन की माला। कुंडली में शनि की साढ़े साती या धया चल रही है तो चंदन की माला बनाकर शनिवार के दिन विधिवत पूजा करने के बाद पहन लें। ऐसा करने से शनि दोष से मुक्ति मिल जाएगी।